हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके ही अपने यूट्यूब चैनल पर। आज कोलकाता और पंजाब के बीच में IPL का मैच नंबर तिरपन खेला जाएगा, जो कि ईडन गार्डन कोलकाता में शाम को साढ़े सात बजे स्टार्ट होगा। तो दोस्तों, आज के मैच की प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है, कौन से प्लेयर आज के मैच में इंपॉर्टेंट पिक होंगे, क्या हमारा प्रेडिक्शन होगा, साथ में कैप्टन और वाइस कैप्टन हमें किसे बनाना है, सब कुछ हम इस video में डिस्कस करेंगे। और आज मैं आपके लिए फिर से यहाँ पर चार प्रेडिक्शन लेकर आया हूँ। अब इनमें आपको कौन से प्लेयर को फिक्स रखना है, कौन से प्लेयर को रोटेट करना है, वो भी हम आगे डेमो टीम के थ्रू समझेंगे। तो बात करते हैं विकेट कीपर सेक्शन की। तो विकेट कीपर सेक्शन में यहाँ पर आपके पास तीन ऑप्शन है, जितेश शर्मा है, रहमतुल्लाह गुरबाज है और यहाँ से पी सिंह, जो कि इम्पैक्ट प्लेयर के रूप में खेलेंगे। अगर ये खेलता है तो पंजाब की तरफ से ओपन करेगा और उसके बाद रहमतुल्लाह गुरबाज यहाँ से कोलकाता की तरफ से ओपन करेगा। तो हम यहाँ से दोनों विकेट कीपर को अपनी टीम में सिलेक्ट करेंगे, क्योंकि दोस्तों ये जो मैदान है, ये पिच है, यहाँ पर आपको एक हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिल सकता है। इस वजह से यहाँ पर जितेश शर्मा को भी बैटिंग करने का मौका मिलेगा। अगर पंजाब की बैटिंग आती है तो आप इसको फिक्स प्लेयर भी बना सकते हो। तो अभी के लिए हम दोनों विकेट कीपर के साथ चलेंगे। अब बात करते हैं बैटिंग सेक्शन की। तो यहाँ से शिखर धवन है, नीतीश राणा है, वेंकटेश अय्यर है, रिंकू सिंह है, जैसन रॉय है और दोस्तों राजा पाकसा, ये भी आज के मैच में खेल सकते हैं, क्योंकि पिछली बार इसी टीम के अगेंस्ट इसने 50 रन बनाए थे। अगर खेलता तो इसको आप अपना फिक्स प्लेयर बना सकते हो और उसके बाद यहाँ से यही प्लेयर खेलने वाले हैं। तो हम कौन-कौन से प्लेयर को सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से शिखर धवन हमारा ड्रीम प्लेयर होगा और यहाँ से मैं नीतीश राणा को अपनी टीम में सिलेक्ट करूँगा और रिंकू सिंह, जैसन रॉय, तो इनको आप रोटेट करके अपनी टीम में सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको रिंकू सिंह को सिलेक्ट करना है तो आप टॉप ऑर्डर में किसी बैट्समैन को ड्रॉप करना ही पड़ेगा। तो यहाँ से हम नीतीश राणा को सिलेक्ट करेंगे, शिखर धवन और जैसन रॉय, तीन हमने यहाँ से बैट्समैन को सिलेक्ट किया। अब बात कर लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन की। तो सैम कुरान है, लिविंग स्टोन है, आंद्रे रसल है, शार्दुल ठाकुर है, यहाँ से सुनील नारायण है और सिकंदर रजा, ये प्लेयर भी आज के मैच में खेल सकता है। अगर ये खेलता है तो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के मैच में ये ओवर भी करवाएगा और बैटिंग से भी आपको पॉइंट देगा। तो मुझे लगता है कि इसको खेलने का मौका ज़रूर मिलना चाहिए। और उसके बाद यहाँ से एम शॉट, अगर दोस्तों यहाँ पर सिकंदर रजा नहीं खेलता है तो उस कंडीशन में एम शॉट आज के मैच में कम से कम एक से दो ओवर भी करवा कर देगा। तो अगर सिकंदर रजा नहीं खेलता तो इसको आप अपना ड्रीम प्लेयर बना सकते हो। तो हम यहाँ से कौन से प्लेयर को सिलेक्ट करेंगे, सैम कुरान हमारा ड्रीम प्लेयर होगा और उसके बाद आंद्रे रसल को हम अपना ड्रीम प्लेयर बनाएंगे। अगर सिकंदर रजा खेलता है तो मैं इसको भी अपनी सभी टीम में ट्राई करूंगा। तो तीन हमने यहाँ से ऑलराउंडर सेलेक्ट किए और लिविंग स्टोन पिछले मैच में बहुत ही शानदार पारी खेली थी, तो इसको भी हम अपना ड्रीम प्लेयर तो नहीं बनाएंगे, लेकिन रोटेट करके इसको अपनी टीम में सेलेक्ट करेंगे।
अब बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो अक्षदीप सिंह है और यहाँ से वरुण चक्रवर्ती है और यहाँ से टिम साउदी अगर खेलता है तो इसको भी आपको अपना ड्रीम प्लेयर बनाना है। और उसके बाद नथन एली है, राहुल चहर है, ऐश शर्मा है, उमेश यादव भी खेल सकता है, एच बरार भी है, हर्षित राणा है। तो दोस्तों हर्षित राणा या फिर यहाँ से टिम साउदी, इन दोनों में से कोई एक खेलेगा। तो मैं यहाँ से अक्षदीप सिंह को अपनी टीम में सिलेक्ट करूंगा, वरुण चक्रवर्ती को अपनी टीम में सिलेक्ट करूंगा। तो दोस्तों ये हमारा प्रीव्यू है। लेकिन दोस्तों अब इसमें आपको एक चेंज करना है। आप यहाँ से या तो सिकंदर रजा को ड्रॉप कीजिए, लिविंग स्टोन को ड्रॉप कीजिए या फिर जितेश शर्मा, इनमें से किसी एक को ड्रॉप कीजिए और उसके बाद एक आपको बॉलर को सिलेक्ट करना है, जैसे कि शार्दुल ठाकुर। तो अभी के लिए मैं यहाँ से सिकंदर रजा को ड्रॉप करता हूँ और इसकी जगह मैं शार्दुल ठाकुर को अपनी टीम में सिलेक्ट करूँगा। तो ये हमारा प्रीव्यू है। अब इसमें आप चाहो तो जैसन रॉय को भी ड्रॉप कर सकते हो, इसकी जगह एक ऑलराउंडर को अपनी टीम में सेलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि सिकंदर रजा। इस तरह से आपको अपना प्रेडिक्शन करना है और आज के मैच में आपको काफ़ी कुछ चेंज देखने को मिल सकते हैं। और जो फिक्स प्लेयर हैं आज के मैच में वो कौन से, आज आपको कम ही फिक्स प्लेयर बनाने हैं, जैसे कि Shikhar Dhawan, Nitish Rana, Sam Curran, Andre Russell, Akshdeep Singh, Varun Chakravarthy. ये छह प्लेयर तो आपको अपनी सभी टीम में ट्राई करने हैं और बाकी के प्लेयर को आपको रोटेट करना है, जैसे कि लिविंग स्टोन की जगह आप सिकंदर रजा के साथ जा सकते हो, एम शॉर्ट के साथ जा सकते हो, इस तरह से। और कैप्टन और वाइस कैप्टन की सबसे बेस्ट चॉइस कौन सी है आज के मैच में, यहाँ से शिखर धवन, सैम कुरान, अक्षदीप सिंह, इनको आप वाइस कैप्टन बना सकते हो। और यहाँ से अगर कोलकाता की बैटिंग आती है तो आंद्रे रसल को भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, लेकिन उस कंडीशन में आपको टॉप ऑर्डर में से कोई एक बैट्समैन को ड्रॉप करना ही पड़ेगा। अब इनमें आप चाहो तो रिंकू सिंह को भी ट्राई कर सकते हो। इन दोनों प्लेयर को ड्रॉप कीजिए और उसके बाद आपको यहाँ पर रिंकू सिंह के साथ जाना है और उसके बाद आंद्रे रसेल को कैप्टन बनाना है और यहाँ पर एक फास्ट बॉलर या फिर ऑलराउंडर के साथ जाना है, जैसे कि एम शॉट या फिर सिकंदर रजा। इन दोनों प्लेयर को ड्रॉप कीजिए, रिंकू सिंह को अपनी टीम में सेलेक्ट कीजिए और यहाँ से आप सिकंदर रजा के साथ जाइए और एक फास्ट बॉलर के साथ जाइए। इस तरह से आपको मल्टीपल कॉम्बिनेशन तैयार करना है। और दोस्तों फाइनल टीम आपको टॉस के बाद हमारे Telegram channel पर मिलेगी, जिसका लिंक नीचे video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगर Link se ope na हो तो आप सर्च कीजिए Realkod11, काफ़ी सारे fake chennel आपको दिखाई देंगे, लेकिन आपको real channel से जुड़ना है। इस लिंक को ध्यान से मैच करना है और करंट सब्सक्राइबर भी आप देख सकते हो, लगभग चालीस हज़ार हमारे सब्सक्राइबर होने वाले। तो ये दो चीज़ आपको ज़रूर नोटिस करनी है, अदरवाइज़ आप fake chennel पर जाओगे और वो आपसे फ्रॉड करेगा। फ्री टीम देता हूँ, किसी को भी पैसे देकर टीम नहीं लेनी। अब बात करते हैं आज के मैच की। तो दोस्तों अब हम एक एक करके अपनी सभी चार टीम को ओपन करके देखते हैं। तो ये मैंने आपके लिए चार टीम बनाई है।
तो ये सबसे पहले तो हमारी पहली टीम है। अब इसमें आप देख सकते हो शिखर धवन को यहाँ पर मैंने कैप्टन बनाया है और आंद्रे रसेल को यहाँ पर मैंने वाइस कैप्टन बनाया और यहाँ पर मेरे पास सिकंदर रजा भी है। अब दोस्तों सिकंदर रजा आज के मैच में क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ओपोनेंट टीम में लेफ्ट हैंडर ज़्यादा है, जैसे कि रिंकू सिंह, नीतीश राणा, इस तरह से, तो उनका ये विकेट निकाल सकता है। अगर आप ग्रैंड लीग खेलते हो और सिकंदर रजा आज के मैच में खेलता तो इसको आप वाइस कैप्टन भी बना सकते हो। तो ये हमारी पहली टीम है। अब यहाँ से हर्षित राणा की जगह अगर टिम साउदी खेलता तो आप उसको ट्राई कीजिए। अगर दोस्तों आज के मैच में सिकंदर रजा नहीं खेलता तो इसकी जगह आपको एम शॉट को अपनी टीम में रखना, क्योंकि उस कंडीशन में ये एक से दो ओवर भी करवा कर दे सकता है। और अब हम अपनी दूसरी टीम को ओपन करके देखते हैं। ये हमारी दूसरी टीम है और इसमें मैंने ज़्यादा से ज़्यादा बैट्समैन को अपनी टीम में ट्राई किया है और इसमें वाइस कैप्टन आंद्रे रसल है। अब दोस्तों इसमें आपको क्या करना है, वाइस कैप्टन वरुण चक्रवर्ती को भी बना सकते हो अगर यहाँ पर कोलकाता की पहले बैटिंग आती है उस कंडीशन में। अब हम अपनी तीसरी टीम को ओपन करके देखते हैं। अब इस टीम में मैंने शिखर धवन को कैप्टन बनाया और वाइस कैप्टन यहाँ पर मैंने सैम कुरान को। अब आपको वाइस कैप्टन रोटेट करना है, एक टीम में सिकंदर रजा के साथ जाइए और एक टीम में अक्षदीप सिंह के साथ जाइए। इस तरह से आपको वाइस कैप्टन रोटेट करना है या फिर आपको कैप्टन रोटेट करना है, जैसे कि एक टीम में आंद्रे रसल के साथ कैप्टन जाइए और इस तरह से आप चाहो तो अक्षदीप सिंह को भी कैप्टन बना सकते हो, लेकिन उस कंडीशन में आपको वाइस कैप्टन रोटेट करना पड़ेगा, जैसे कि आंद्रे रसल और शिखर धवन। और अब हम अपनी फाइनल टीम को ओपन करके देखते हैं। ये हमारी फाइनल टीम है। अब दोस्तों इस टीम में मैंने यहाँ पर अक्षदीप सिंह को कैप्टन बनाया क्योंकि पिछली बार इसी टीम के अगेंस्ट इसने तीन विकेट निकाले थे। अगर यहाँ पर पंजाब की फील्डिंग आती है तो यह आपके लिए बेस्ट होगा कैप्टन के लिए। और उसके बाद यहाँ पर मैंने रिंकू सिंह को भी अपनी टीम में रखा क्योंकि इसको मैंने कैप्टन बनाया और ये शुरू में विकेट निकालेगा तो रिंकू सिंह को बैटिंग करने का मौका मिलेगा और उसके बाद आंद्रे रसल को भी यहाँ पर बैटिंग प्लस बॉलिंग से आपको पॉइंट देगा, इसलिए इसको मैंने वाइस कैप्टन बनाया। शार्दुल ठाकुर भी बैटिंग से आपको कुछ पॉइंट दे सकता है, इस वजह से ये इस टीम का लॉजिक है। अब इसमें आप वाइस कैप्टन रोटेट कीजिए, जैसे कि शिखर धवन को वाइस कैप्टन बनाइए और इसके अलावा सिकंदर रजा को वाइस कैप्टन बना सकते हो, वरुण चक्रवर्ती को भी आप वाइस कैप्टन बना सकते हो। और चेंज क्या करना है, आप चाहो तो यहाँ पर शार्दुल ठाकुर की जगह लिविंग स्टोन के साथ जा सकते हो, इसके अलावा एम शॉट के साथ भी जा सकते हो। तो दोस्तों इस तरह से आपको प्लेयर को रोटेट करके अपनी ग्रैंड लीग की मल्टीपल टीम को क्रिएट करना है। तो ये था हमारा आज का video. Video आपको अच्छा लगे तो video को लाइक करना और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.